Hello students, welcome to my YouTube channel Lokendra academy mathematics. और कैसे हैं आप? देखिए, आज का जो वीडियो है उसमें लेक्चर सेवन है और टॉपिक है Straight Line. ये Straight Line coordinate geometry का एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आईआईटी का जो एग्ज़ाम होता है उसमें भी अक्सर पूछे जाते हैं। तो मैं आज इसको आपको डीपली समझाने का प्रयास करूंगा, तो आप इसको ज़रा देखिए। Straight Line, Straight Line पहले तो समझें, ये पहले भी एक बार समझा चुका हूँ। Straight Line का मतलब है कि स्ट्रेट का मीनिंग सीधा होना, और इसमें ये जो एरो लगे हुए हैं, एरो ये शो करते हैं कि ये दोनों साइड में, ये दोनों साइड में एक्सटेंड हो रही है इन्फिनिटली। इस बात का मीनिंग ये रहता है। इस साइड में भी ये एक्सटेंड होते हुए जा रही है इन्फिनिटली और इस साइड में भी ये एक्सटेंड होते हुए जा रही है इन्फिनिटली। इस बात का मीनिंग ये एरो जो है इस बात को शो करते हैं। ठीक है, तो ये आपका, इसको हम Straight Line कहते हैं। और Straight Line, और उसके बाद एक होता है लाइन सेगमेंट। लाइन सेगमेंट में एरो नहीं होते हैं वो, और एरो नहीं है इस बात का ये मीनिंग है कि ये ए और बी फिक्स पॉइंट हैं, ए से लेकर बी तक ये फिक्स डिस्टेंस है, इसको हम लाइन सेगमेंट कहते हैं। ये लाइन सेगमेंट है। इस बात का मतलब ये है कि किसी भी लाइन में, अ, लाइन सेगमेंट भी इन्फिनिट हो सकते हैं। भाई किसी भी लाइन में लाइन सेगमेंट इन्फिनिट हो सकते हैं, क्योंकि line segment, uh, be the part of line, line का ही एक पार्ट होता है। जैसे ये लाइन है, इसमें बहुत सारे लाइन सेगमेंट हो सकते हैं। ए से बी, ए बी है, बी से सी, एक ये लाइन सेगमेंट हो गया, एक ये लाइन सेगमेंट हो गया, बहुत सारे, क्योंकि लाइन एक्सटेंड हो रही है दोनों साइड में इन्फिनिटली, तो इसमें लाइन सेगमेंट भी बहुत सारे हो जाएंगे। ठीक, तो ये बात क्लियर हो गई होगी। अब आगे बढ़ते हैं। अब क्या है कि मैं इस Straight Line, Straight Line clear हो गया। अब इस Straight Line की इक्वेशन क्या होती है, Equation of straight line. अब ये Straight Line तो है, लेकिन अब, लेकिन अब इस Straight Line की इक्वेशन क्या है, क्योंकि बात आ रही है coordinate geometry, और coordinate geometry क्या है, उसमें इक्वेशन भी होंगी, उसमें ज्योमेट्री भी होगी, ज्योमेट्री होगी, इक्वेशन होंगी। इक्वेशन मीन्स एल्जेब्रा, तो ये हम पहले भी बता चुके हैं कि एल्जेब्रा और ज्योमेट्री, प्योर ज्योमेट्री या उसको, अ, यूक्लिडियन ज्योमेट्री भी बोल सकते हैं। तो ज्योमेट्री और एल्जेब्रा का कॉम्बिनेशन है coordinate geometry. तो अब इसकी इक्वेशन होगी, तो इक्वेशन ऑफ Straight Line, तो उसको जरा आप देख लीजिए। तो इक्वेशन ऑफ Straight Line जो है वो ये होती है, उसका एक स्टैंडर्ड फॉर्म लिख देता हूं मैं, स्टैंडर्ड फॉर्म वो ये रहता है आपका a x plus b y plus c is equal zero. किसी भी Straight Line की जो इक्वेशन है उसका जो स्टैंडर्ड फॉर्म है वो ये है, या हम इसको स्टैंडर्ड फॉर्म या इसको हम जनरल इक्वेशन भी कह सकते हैं, general equation of Straight Line, हम इसको ये भी बोल सकते हैं। किसी भी Straight Line की ये एक जनरल इक्वेशन होती है। और इसमें क्या खास बात है, इसको हम स्टैंडर्ड फॉर्म, इसका ये एक स्टैंडर्ड फॉर्म भी है या जनरल फॉर्म है। तीसरा इसमें पॉइंट जो आपको नोट करने लायक है और वो क्या है कि ये जो इक्वेशन है, ये जो इक्वेशन है वो आपका first degree, first degree equation, first degree equation in two variable x and y represent, represents a straight line. आप ये बात ये भी कह सकते हैं, इस तरीके से भी इस बात को कह सकते हैं। ये नोट करिए इस पॉइंट को, तीसरा पॉइंट ये नोट करें, ये जनरल इक्वेशन या स्टैंडर्ड इक्वेशन उसका जो फॉर्म है वो ये है। कोई भी Straight Line है, <clears throat> कोई भी Straight Line है उसका जो स्टैंडर्ड फॉर्म है आपका वो a x plus b y plus c is equal to zero है, या इसको हम जनरल फॉर्म भी कहते हैं। और इस जनरल फॉर्म की खास बात यह है कि इस, ये जो है इक्वेशन फर्स्ट डिग्री में होगी, फर्स्ट डिग्री में होगी और टू वेरिएबल में होगी। ये इसमें नोट करने वाली बात है। फर्स्ट डिग्री का यहाँ क्या मतलब है कि x का पावर और y का जो पावर है वो आपका वन वन होगा। कोफिशिएंट कुछ भी हो सकता है, कोफिशिएंट इस x का यहाँ कुछ भी हो सकता है, वन टू फोर कुछ भी है नहीं, y का कुछ भी हो सकता है, और ये जो c constant है ये कुछ भी हो सकता है, लेकिन x और y जो है इसकी जो पावर है वो आपका वन वन होगी। तो कहने का मेरा मीनिंग ये है कि कोई भी इक्वेशन टू वेरिएबल में अगर है और जो टू वेरिएबल है उनकी जो डिग्री है वो आपका वन वन है, तो वो हमेशा एक Straight Line को रिप्रेजेंट करती है। इस बात को आप नोट कर लें कि कोई भी इक्वेशन जब फर्स्ट डिग्री में होती है, x और y में फर्स्ट डिग्री में इक्वेशन होती है, तो वो एक Straight Line को रिप्रेजेंट करती है। तो यही मैंने यहाँ पर लिखा है कि first degree equation in two variables x and y represent a straight line, बस हमेशा एक Straight Line को रिप्रेजेंट करती है। ठीक, अच्छा, और अब यहाँ पर थोड़ा सा और मैं इसी के बारे में बताता हूँ, फिर मैं आगे चलता हूँ। तो अभी हमने क्या बताया कि किसी भी Straight Line, कोई भी Straight Line है ये, और इसकी जो जनरल इक्वेशन है हमेशा a x plus b y plus c is equal to ये ज़ीरो होती है। और यहाँ पर x and y जो है वो आपका वेरिएबल्स हैं, ये वेरिएबल्स कहलाते हैं x and y। और आपका a, b और c ये आपका आर्बिट्रेरी कांस्टेंट कहलाते हैं, ये आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है a b c। ठीक, और यहाँ खास बात क्या है कि x का पावर और y का पावर हमेशा वन वन रहेगा, क्योंकि first degree equation in two variable, first degree equation in two variable represent a straight line. ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। तो x और y variable हैं और ये सब आर्बिट्रेरी कांस्टेंट हैं, और ये एक आपका एक जनरल इक्वेशन है।
General equation of straight line या standard equation of straight line. अब ये जो जनरल इक्वेशन है ये बहुत सारी लाइंस का एक फैमिली ऑफ, अ, फैमिली, एक तरह से, अ, इक्वेशंस की एक फैमिली को रिप्रेजेंट करती है, इक्वेशंस की एक फैमिली को रिप्रेजेंट करती है। क्योंकि मैं अगर ए बी सी की वैल्यू को हम न्यूमेरिकल ले लें तो बहुत सारी इक्वेशंस हो सकती हैं, जैसे कि two x plus three y plus one is equal to zero, एक इक्वेशन हो गई, x minus five y plus आपका four is equal to zero, कोई भी है नहीं। तो देखो यहाँ ए की वैल्यू यहाँ टू है, बी की थ्री है, सी की वन है, यहाँ ए की क्या है, कुछ नहीं है तो वन है, बी की माइनस फाइव है, सी की फोर है। तो जैसे जैसे हम ए बी सी की वैल्यू, ये तो एक जनरल फॉर्म था, तो अगर ऐसे हम करते चले जाएँगे, बदलते रहेंगे तो ये बहुत सारी इक्वेशंस निकलेंगी। लेकिन ये इक्वेशन जो है ना अलग-अलग लाइन को रिप्रेजेंट करेंगे। मान लो इसकी इक्वेशन इस, इसकी लाइन जो है इस टाइप से इसका ग्राफ है, इसका ग्राफ मान लो इस टाइप से जा रही है, ये अलग-अलग पोजीशन होंगी, बहुत सारी इक्वेशन इन्फिनिटली इक्वेशन चलती चली जाएँगी। तो ये इन सारी जो इक्वेशंस हैं इनकी एक ये फैमिली को रिप्रेजेंट करती है, एक तरह से आप ये भी मान सकते हैं। अगर हम ये वैल्यू बदल देंगे तो बहुत सारी इक्वेशंस आ जाएँगे। क्लियर? तो यहाँ एक बात और ध्यान रखें कि ए बी सी जो है आर्बिट्रेरी कांस्टेंट हैं, एक्स वाई वेरिएबल्स हैं, और जब हम ए बी सी की वैल्यू न्यूमेरिकल ले लेते हैं, जैसे ये वन माइनस फाइव ये, तो इनको हम क्या बोलते हैं, एब्सोल्यूट कांस्टेंट। एब्सोल्यूट कांस्टेंट ये क्या है, एब्सोल्यूट कांस्टेंट कहलाते हैं। ठीक, तो ये चीज आपको क्लियर यहाँ हो गई होगी। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। तो हमने अभी क्या बता दिया आपको, एक Straight Line बता दी और Straight Line की इक्वेशन के बारे में समझा दिया अभी आपको। और वो, अ, इक्वेशन जो है Straight Line की हमेशा फर्स्ट डिग्री में रहेगी और टू वेरिएबल में रहेगी। एक्स और वाई का जो पावर है या इंडेक्स है वो वन वन रहेगा, ये खास बात है। टू नहीं हो सकता, थ्री नहीं हो सकता। क्लियर? अगर ऐसा हो जाए, मान लो यहाँ इस बात को भी सुन लें, जैसे अभी मैंने बताया कि a x plus b y plus c is equal to zero, ये एक Straight Line को रिप्रेजेंट करती है, ये किसको करती है? एक Straight Line को रिप्रेजेंट करती है ये इक्वेशन, क्योंकि पावर यहाँ पर वन वन है। मतलब कोई भी लाइन ऐसे होगी, ऐसे हो सकती है, अलग-अलग बहुत सारी इक्वेशंस हैं, लेकिन होगी Straight Line ही, Straight Line ही रिप्रेजेंट करेगी क्योंकि इसकी डिग्री यहाँ पर वन वन है। ये खास बात है, इसके अंदर एक अलग प्रॉपर्टी है। अच्छा, अगर मान लो ये इसकी पावर जो है वन से ग्रेटर हो जाए वेरिएबल की, जैसे वन से ग्रेटर क्या हो सकती है, टू हो सकती है, थ्री हो सकती है, फोर हो सकती है, तो मान लो जैसे टू हो जाए, ऐसा हो जाए, मान लो ग्रेटर देन वन पावर हो जाए, जैसे x square plus y square is equal to a square, तो यहाँ एक्स की पावर टू है, यहाँ वाई की पावर क्या है, टू है, तो यहाँ पावर जो है बढ़ गई, तो ये क्या हो गई, सेकंड डिग्री इक्वेशन हो गई। ये क्या हो गई आपका, सेकंड डिग्री इक्वेशन, ये second degree equation of circle, ये सर्कल की इक्वेशन को रिप्रेजेंट करती है। मींस अब ये इससे कोई Straight Line का ग्राफ नहीं बन सकता, Straight Line, इससे Straight Line नहीं बनेगा, इससे क्या बनेगा, आपका एक सर्कल ड्रॉ होगा ऐसा। कभी ऐसा है कि y square is equal to four, आपका फोर ए एक्स, आपका फोर ए एक्स ये है, तो यहाँ टू है यहाँ वन है, ये मिक्स है, यहाँ वन है और टू है, तो ये भी एक कहने का मेरा मतलब है, इस बात को आप ऐसे समझें कि जब डिग्री वन वन है तो हमेशा उसका ग्राफ, जब कोई भी इक्वेशन है उसकी पावर x और y में दोनों में वन वन है या उसका इंडेक्स वन वन है, तो हमेशा एक Straight Line, उसका ग्राफ क्या होगा, एक Straight Line होगा। ग्राफ हमेशा एक Straight Line बनेगा। और अगर वन से अधिक डिग्री है तो हमेशा उसका ग्राफ, एक कॉमन बोल रहा हूं मैं उसको, एक कर्व बनेगा। जैसे ये आपका क्या है, एक ये कर्व शो कर रहा है। कर्व मीन्स एक स्ट्रेट ना हो करके इस टाइप से कोई भी लाइन हो सकती, कोई भी ये इस टाइप से जो स्ट्रेट ना हो, ये आपका Straight Line है और ये this is called curve. इस बात को ऐसे समझें। अब जैसे ये भी एक, ये क्या स्ट्रेट है, अब ये जो है, ये जो इक्वेशन है ये एक सर्कल को डिनोट कर रही है क्योंकि इसकी पावर जो है वन से ग्रेटर हो गई, यहां भी वन से ग्रेटर हो गई, यहां वन है लेकिन यहां हर जगह वन नहीं है ना, यहां वन है तो यहां टू है, तो ये भी जैसे ही, मान लो एक में वन है एक में टू है, तब भी आपका कर्व ही डिनोट होगा, इसका इस टाइप से ग्राफ हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। ये एक पैराबोला को शो करेगा, ये किसको, पैराबोला।
ओके, क्लियर हो गया होगा इस टाइप से। कहने का मतलब है ग्रेटर देन वन अगर पावर है एक्स या वाई, एक्स में है या वाई में है, किसी एक में है ग्रेटर देन वन या दोनों में है, ठीक है, तो एक कर्व को रिप्रेजेंट करेगी वो इक्वेशन। कर्व पैराबोला हो सकता है, कर्व सर्कल हो सकता है, कोई भी एनी। और अगर दोनों में पावर वन वन है तो एक Straight Line को रिप्रेजेंट करेगा। क्लियर हो गया होगा अब ये। अब आगे चलते हैं जरा। अब देखिए इसके बाद, इसके बाद क्या है कि slope of Straight Line, slope या इसको हम एक नया नाम भी देते हैं gradient, gradient of Straight Line. ये क्या होता है इसको समझे जरा। ग्रेडियंट ऑफ Straight Line या स्लोप ऑफ Straight Line, तो ये वर्ड आप ज़्यादा यूज, इसको ये ज़्यादा पॉपुलर है, स्लोप ज़्यादा सुनने में आता है, इसको, इसको कम यूज करते हैं, लेकिन दोनों का मीनिंग एक ही है। तो देखिए इसको सुने जरा क्या है ये। तो फिर से वही कहानी पुरानी, आप ये जो कोऑर्डिनेट एक्सिस हैं इनको आप ड्रॉ कर लें, एक्स डैश, ये वाई डैश, ये वाई और ये आपका एक्स। तो देखिए ये क्या है, <clears throat> slope या gradient of a Straight Line, किसी Straight Line का स्लोप क्या होता है। तो सपोज करो मैंने एक लाइन ड्रॉ की यहाँ पर, तो इसकी डेफिनेशन बड़ा सिंपल है कि स्लोप किसी भी लाइन, जैसे ये लाइन है हमारा, इसका स्लोप क्या होगा। तो कोई भी लाइन एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से, एक्स एक्सिस है ये, इसका ये पॉजिटिव डायरेक्शन है, पॉजिटिव डायरेक्शन से एंटी क्लॉकवाइज सेंस में, किसमें, anti clockwise, anti clockwise sense में जो एंगल फॉर्म करती है, जो एंगल बनाती है, सपोज करो ये एंगल थीटा बना दिया, तो इस एंगल का टेंजेंट मींस शॉर्ट में उसको क्या बोलेंगे, टेन, इस लाइन का स्लोप कहलाता है या इस लाइन का ग्रेडियंट कहलाता है, मींस टेन थीटा इस लाइन का स्लोप हो गया। ये डेफिनेशन है इसका सिंपल। लेकिन कंडीशन क्या है यहां पर कि ये जो एंगल जो बन रहा है वो एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से ही बनेगा, not negative direction.
पहली बात। दूसरा, ये एंटी क्लॉकवाइज बनेगा, not clockwise, और ये एंगल वाई एक्सिस से भी नहीं बनेगा, वाई एक्सिस की नेगेटिव या पॉजिटिव डायरेक्शन से डिफाइन नहीं है, और एक्स एक्सिस की भी नेगेटिव डायरेक्शन से डिफाइन नहीं है, केवल एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से और एंटी क्लॉकवाइज जो एंगल बनता है उस एंगल का टेन इस लाइन का स्लोप कहलाता है। That means tan theta be the slope of this line. तो इस स्लोप को हम जनरली स्मॉल एम से डिनोट करते हैं। तो ये क्या हो गया, tan m tan theta. Clear, ये यहाँ बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो ये आपका एम टेन थीटा इस लाइन का स्लोप है। आगे अब मान लीजिए <clears throat> ऐसा होता है कि तो ये अब तो एक, एक फॉर्मूला तो आपका ये आ गया स्लोप, या इसको ग्रेडियंट कहते हैं, ये मैं यहाँ लिखे देता हूँ m is equal tan theta, ये आ गया एक, एक फॉर्मूला आ गया आपका। अब मान लो, लेकिन ये, अ, ये फॉर्मूला स्लोप निकालने के लिए कब अप्लाई किया जाएगा, इस बात को भी ध्यान रखें, जब ये लाइन यहाँ जो एंगल बना रही है उसकी वैल्यू दे रखी होगी, जैसे theta is equal to forty five मान लो, ये जो एंगल है इसकी वैल्यू दे रखी होगी तभी स्लोप निकलेगा। जैसे 45 दे रखा है तो क्या हो गया आपका, तो m, m is equal to theta is equal to क्या 45 डिग्री है, तो आप यहाँ वैल्यू रख दो, तो m is equal to tan forty five और 45 क्या होता है 1, तो m is equal to 1, m is equal to 1 be the slope of this line. Clear. मान लो m is equal to यहाँ 60 दे रखा है, तो थीटा क्या हो गया आपका 60 डिग्री, तो स्लोप क्या हो जाएगा m is equal to tan sixty, theta की जगह पे 60 हो गया ये, तो थीटा this means variable है, वेरिएबल ये बदलती रहेगी वैल्यू, तो यहाँ m is equal to क्या हो गया आपका रूट थ्री, ये आंसर हो गया, यहाँ ये आंसर हो गया। तो इस टाइप से ये एंगल की वैल्यू बदलती रहेगी तो स्लोप बदलते रहेगा। तो इस फॉर्मूले को हम जब लगाएँगे, फॉर्मूले का एप्लीकेशन तभी है जब यहाँ एंगल दे रखा होगा, इस बात को नोट कर लें, एंगल दे रखा होगा तो इस फॉर्मूले से हम किसी लाइन का स्लोप निकाल सकते हैं। क्लियर। आगे अब क्या है सेकंड, अब एक और भी है फॉर्मूला स्लोप निकालने का, उसको मैं बता देता हूँ। मान लो कोई Straight Line है और Straight Line जो है उस पर टू पॉइंट्स दे रखे हैं, जैसे कि ये कोई Straight Line है हमारा, ये कोई Straight Line है, इस पर टू पॉइंट्स दे रखे हैं। मान लो एक पॉइंट है ये P, जिसके कोऑर्डिनेट एक्स वन और ये वाई वन है, एक पॉइंट है ये Q, और इसको आगे एक्सटेंड कर लो, ये यहाँ Q है जिसके कोऑर्डिनेट जो है एक्स टू और वाई टू है, ठीक है। इसको ज़रा और इसको या क्लियर यहाँ लिख देते हैं, मैं दोबारा से इसको और साफ बना देता हूँ अलग से, थोड़ा सा स्पेस चाहिए इसके लिए, इसलिए मैं यहाँ इसको फिर से कर देता हूँ ऐसा। ये कोई लाइन सेगमेंट है, इस लाइन सेगमेंट पर कोई पॉइंट यहाँ P है, इसके कोऑर्डिनेट एक्स वन और ये वाई वन है। ये कोई Q है जिसके कोऑर्डिनेट एक्स टू और वाई टू है, क्लियर। और ये आगे लाइन जा रहा है, ऐसे जा रहा है, यहाँ ये पॉइंट है, ये एरो से शो कर दिया, यहाँ एरो लगाना चाहो इधर भी है तो ये एरो लगा दिया, ठीक। ये आपका फिर से वही एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये आपका एक्स डैश और ये आपका वाई डैश, ऐसा इसको शो कर सकते हैं, ठीक है। अब मान लो ये तो था कि ये अब एंगल बना रहा है एक्स एक्सिस से, तो स्लोप निकालने का फॉर्मूला, लेकिन हमारे पास क्या है, एंगल नहीं है, उस लाइन पर टू पॉइंट्स दे रखे हैं, तो पॉइंट्स के फॉर्म में भी हम स्लोप निकालने का दूसरा फॉर्मूला अभी आपके सामने मैं उसको निकाल के बता रहा हूँ, उसका प्रूफ बता रहा हूँ कैसे निकाला वो। तो ये P से हमने ये परपेंडिकुलर डाल दिया, ये कुछ कंस्ट्रक्शन करना है, P से यहाँ परपेंडिकुलर डाल दो और आपका ये Q से भी एक परपेंडिकुलर डाल दो, इसको नाम दे दो M, ये आपका ओरिजिन O होगा और ये L दे दो, और एक परपेंडिकुलर यहाँ से भी डाल दो, यहाँ इसको आपको N दे दो नाम, ये P है ही, ये Q है, सारे इसको नाम रख दिए सारा O M जितने भी आपका थे उसको सबको हमने क्लियर कर दिया। अब देखिए जरा इस पॉइंट के रेस्पेक्ट में पी के रेस्पेक्ट में ओ एम कितना हुआ, एक्स वन, देखिए जरा इस पॉइंट के रेस्पेक्ट में ओ एम, और इसी पॉइंट के रेस्पेक्ट में पी एम कितना हुआ, वाई वन। अच्छा, इसी तरीके से सिमिलरली इस पॉइंट के रेस्पेक्ट में देखें जरा, इस पॉइंट के रेस्पेक्ट में आपका ओ एल कितना हुआ, एक्स टू, और इसी पॉइंट के रेस्पेक्ट में क्यू एल कितना हुआ, वाई टू। क्लियर। अब देखिए ओ एम एक्स वन है और ओ एल एक्स टू है, तो एम एल कितना हो गया यहाँ से, X two minus X one. Clear. अच्छा, पी एन एल एम एक रेक्टेंगल फॉर्म हो रहा है, तो रेक्टेंगल में अपोजिट साइड इक्वल होती हैं, तो ये X two minus X one है, तो ये भी आपका X two minus X one हो गया। क्लियर। सिमिलरली ये क्यू एल कितना है आपका, वाई टू, तो ये आपका क्यू एन कितना हो जाएगा, क्यों, क्योंकि देखिए ये आपका क्यू एल कितना है, वाई टू, और पी एम आपका वाई वन है, ये वाई वन है और ये टोटल आपका वाई टू है, तो क्यू एन आपका Y two minus Y one हो गया ये पोर्शन। ठीक। अच्छा, सपोज करिए ये एंगल हमारा, इस एंगल को हमने थीटा मान लिया, ये वाला, ये जो एंगल, पहले तो इस एंगल को आपने, इसे नहीं, पहले आप इसको मानेंगे, ये जो लाइन है ये सपोज किया हमने लेट एंगल, ये नाम यहाँ रख दो, एक और नाम दे दो यहाँ पर आपका, ये टी दे दीजिए, तो एंगल आपका यहाँ से Q T L, let angle, angle Q T L, Q T L B, ये एंगल दे नहीं रखा लेकिन हमने इसको सपोज कर लिया कि ये सपोज कुछ तो एंगल होगा, जब ये लाइन यहाँ से जा रही है तो भाई एक्स एक्सिस से जो एंगल बनता है वो कुछ तो दे रखा होगा, Q T L B theta, ये थीटा मान लिया हमने। तो जब ये थीटा है तो हम यहाँ से चलेंगे, ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, क्यों, क्योंकि पी एन और ओ एम एल ये जो दो लाइन हैं ये पैरेलल हैं और ये क्या है आपका ट्रांसवर्सल है, तो ये करस्पॉन्डिंग एंगल हो गए, तो ये एंगल इक्वल होंगे, तो ये जो थीटा है तो ये थीटा होगा, ये थीटा वन है तो ये थीटा वन होगा। क्लियर। तो ये हमने यहाँ सपोज कर लिया, ये कुछ भी तो बन रहा होगा ना, कुछ तो लाइन होगा यहाँ पर, ठीक है। अच्छा, तो जब ये एंगल यहाँ बन रहा है आपका, तो ये थीटा है तो ये थीटा है, तो अब आप इस ट्रायंगल को लो Q P N, now ट्रायंगल क्यू पी एन। अब इस ट्रायंगल को अगर हम लें तो इसमें देखो ये डिस्टेंस हमारे पास आ गई और ये डिस्टेंस हमारे पास आ गई, ये दोनों डिस्टेंस हमारे पास आ गई हैं अभी, ये वाली और ये वाली। इस पूरे ट्रायंगल को आप देखें ज़रा, तो इसमें अगर आप देखें तो टेन, ये एक 90 है, ये 90 डिग्री बना हुआ है, तो एक राइट ट्रायंगल है और राइट ट्रायंगल में ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो जो है वो डिफाइन राइट ट्रायंगल से ही हुए थे। तो हम इसमें टेन थीटा, तो टेन थीटा यहाँ पर क्या हो जाएगा बताइए आप, ये टेन थीटा क्या हो जाएगा आपका, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, तो परपेंडिकुलर क्यू एन अपॉन में base P N, means Q N कितना है y two minus y one upon में ये x two minus x one. कहने का मतलब है कि टेन थीटा इज इक्वल आपका y two minus y one upon में x two minus x one. अच्छा, अब देखिए जरा, ये टेन थीटा की इस ट्रायंगल से वैल्यू निकाली हमने, किससे, क्यू पी, किससे निकाली, Q P N, Q P N से टेन थीटा हमारा निकल के ये आया। अच्छा, अब ये क्या है, ये जो लाइन है हमारा, ये जो पूरा लाइन है वो आपका एक्स एक्सिस को भी कहीं कट कर रहा है। तो पहले तो हमने ये यही एंगल माना था ना भाई, ये एंगल तो यही था, था। तो वो पुरानी डेफिनेशन, पुरानी डेफिनेशन क्या है कि कोई भी लाइन एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से एंटी क्लॉकवाइज जो एंगल बनाती है उसका टेन उस लाइन का स्लोप कहलाता है। यही तो डेफिनेशन थी। तो यहाँ से ये, यहाँ से भी वो टेन ही आ जाएगा भाई। यहाँ जो टेन निकाला तो यहाँ से जो क्या होगा वो आपका, तो यहाँ आपका ये m is equal to यहाँ से टेन थीटा। भाई ये तो डेफिनेशन है, कोई भी लाइन एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से जो एंगल बनाती है उसका टेन उस लाइन का स्लोप कहलाता है। ये पहले हम डेफिनेशन दे चुके हैं। तो यहाँ से क्या आ गया आपका m is equal to tan theta, clear. तो m is equal to tan theta और tan theta is equal to ये है भाई, m is equal to, ये पुरानी डेफिनेशन हो गई। कोई भी लाइन आपका एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से जो एंगल बनाती है एंटी क्लॉकवाइज सेंस में, तो उस एंगल का टेन उसका स्लोप कहलाता है। इस लाइन का स्लोप, ये तो पुरानी डेफिनेशन से आ गया, ये स्लोप ये आपका पुरानी डेफिनेशन से आ गया, m is equal to ये पुराना, और m is equal to tan theta. और अब टेन थीटा अभी हमने इस ट्रायंगल से भी निकाल दिया, क्योंकि ये एंगल इस इक्वल इस एंगल के थे और ये राइट ट्रायंगल था, ये हमने अभी यहाँ पर ये निकाला tan theta is equal to y two minus y one, ये भी है। तो टेन थीटा इज इक्वल ये है और टेन थीटा M is equal to tan theta, इसका मीनिंग क्या है कि m, m is equal to tan theta है और m और tan theta is equal to ये है। This means, अब ये दो फार्मूले हो गए, इसका मतलब है कि आपका m is equal y two minus, sorry पहले इसको ले लो, पहले दूसरा m is equal to tan theta, ये तो पुराने उससे m हो गया, दूसरे उससे m is equal y two minus y one upon में x two minus x one. तो ये दो फॉर्मूले आपके निकल के आ गए। ठीक, इन दोनों से अगर हम देखें, इन दोनों से अगर हम देखें तो ये दो फॉर्मूले, ये फर्स्ट और इस सेकंड को अगर हम लें तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड से ये चीज़ निकल के आ गई आपकी। फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड, इन दोनों से अगर कंपेयर करें तो m is equal tan theta और m is equal to ये, तो ये दो फॉर्मूले अब आपको याद रखने हैं। तो कहने का मतलब है अब इन दोनों फॉर्मूलों का यूज कैसे होगा कि जब कोई भी लाइन एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से एंटी क्लॉकवाइज कोई एंगल, केवल एंगल बना रही है, केवल एंगल बना रही है, पॉइंट्स नहीं दे रखे हैं उस पर, केवल एंगल बना रही है, पॉइंट्स नहीं दे रखे हैं, तो हम इस फॉर्मूले को लगाएंगे। पहले को m is equal tan theta, theta दे रखा है तो इससे स्लोप आ जाएगा उस लाइन का। और अगर मान लो एंगल नहीं दे रखा है, उस लाइन पर ये पॉइंट दे रखे हैं, तो हम स्लोप निकालने के लिए, इस लाइन का स्लोप निकालने के लिए, क्या स्लोप, इस लाइन का स्लोप या ग्रेडियंट निकालने के लिए हम दूसरा फॉर्मूला निक-, लगाएंगे, m is equal to y two minus y one upon में x two minus x one, ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे। इस बात को आप समझ लें। जब पॉइंट्स दे रखे हैं तो ये वाला फॉर्मूला, किसी लाइन पर दो पॉइंट, लेकिन पॉइंट्स टू पॉइंट्स होने चाहिए, सिंगल पॉइंट से नहीं, टू पॉइंट्स दे रखे हों, उस लाइन पर टू पॉइंट्स दे रखे हों तो स्लोप निकालने के लिए ये फॉर्मूला, और एंगल दे रखा हो तो स्लोप निकालने के लिए m is equal to tan theta. ये एक बात क्लियर हो गई होगी, ठीक, ओके। अब देखिए जैसे इसी से रिलेटेड एक दो क्वेश्चंस भी ले सकते हैं हम जरा।
देखिए अब वो क्या है कि हमारे पास दो फॉर्मूले आ गए हैं। पहला m is equal to tan theta if angle, और लिख देता हूँ क्लियर इसको, m is equal to tan theta if angle be given. अगर एंगल दे रखा है, लाइन जो एक्स एक्सिस से जो एंगल बनाती है वो दे रखा है, ठीक है ना, एंगल आपका दे रखा है, एंगल आपका वो भी क्या थीटा, कोई एंगल थीटा दे रखा है तो हम इस फॉर्मूले को लगाएंगे। और m is equal y two minus y one upon में x two minus x one, इस फॉर्मूले को कब लगाएंगे? If two points, points are given on the line, उस लाइन पर टू पॉइंट्स दे रखे हों तो हम इस फॉर्मूले को लगा देंगे स्लोप निकालने के लिए। किसका स्लोप निकलेगा? लाइन का। क्लियर? तो ये दोनों फॉर्मूले अभी मैंने ड्राइव किए हैं, दोनों दोनों का डेरिवेशन अभी आपको समझा दिया। पहला तो डेफिनेशन ही है, उसमें तो कोई ऐसा डेरिवेशन नहीं है, वो तो एक डेफिनेशन ही है, m is equal to tan, उसका टेन जो भी एंगल है उसका टेन लेते हैं, ये था केवल और कुछ नहीं था। इसको थोड़ा सा ट्रायंगल बना के इसको निकाला, लेकिन अब दोनों फॉर्मूलों को आपको याद रखना है। अब इसी पर आ, कुछ एक क्वेश्चन लिए लेते हैं। जैसे सपोज करिए कि आपका एक क्वेश्चन है, जैसे फिर से वही पुरानी कहानी, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस फिर से बना लो। अब ये क्या कह रहा है कि determine x so that the line passing through three four and x five. मान लो कोई लाइन है three four, three four means first quadrant, ये सेकंड क्वाड्रेंट, ये थर्ड क्वाड्रेंट और ये फोर्थ क्वाड्रेंट। तो ये तो हमने पहले ही बताया था कि first quadrant, three four means sign क्या थे इसके, प्लस प्लस थे, तो ये पॉइंट्स कहाँ आएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा, इसलिए मैंने यहाँ इसको ड्रॉ इधर ही कर दिया। दूसरा पॉइंट क्या है आपका, आ, दूसरा एक्स फाइव, तो सपोज करो एक्स फाइव मैंने यहाँ मान लिया x five, clear, x five ये कोई पॉइंट है। अच्छा, और यही जो लाइन है वो एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से एंटी क्लॉकवाइज सेंस में जो एंगल बना रही है वो 135 डिग्री बना रही है। कहने का मतलब है कि कोई लाइन है, उस पर टू पॉइंट्स भी दे रखे हैं। ये क्वेश्चन मैंने इसलिए लिया है क्योंकि इसमें एक साथ इन दोनों फॉर्मूलों का यूज होगा। ये दोनों फार्मूलाज हैं ना, इनका दोनों का यूज होगा, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को सिलेक्ट किया है, सिंगल एक फार्मूले से नहीं। देखिए कोई लाइन सेगमेंट है, उस पर टू पॉइंट्स भी दे रखे हैं और वो लाइन सेगमेंट यहाँ एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से एंगल भी बना रहा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जब एंगल बना रहा है, क्या जब एंगल बना रहा है ये, तो हम इस फॉर्मूले को लगाएंगे, फर्स्ट वाले को। तो देखिए जरा, यहाँ किए देता हूँ इसको, तो सॉल्यूशन इसका m is equal to क्या हो जाएगा आपका टेन थीटा। तो m is equal tan one thirty five degree, तो is equal tan one thirty five को मैं लिख सकता हूँ one eighty minus forty five, ये लिखा जा सकता है। इसमें से माइनस करेंगे तो यही आ जाएगा। अच्छा, अब ये tan one eighty minus forty five ये हो जाएगा आपका माइनस का टेन फोर्टी फाइव। ये आपका क्यों, क्योंकि ये सेकंड क्वाड्रेंट में बन रहा है। टेन कहाँ जा रहा है, सेकंड में, और सेकंड में टेन क्या होता है, माइनस होता है, इसलिए ये माइनस में आ गया। और टेन फोर्टी फाइव क्या होता है, वन, तो ये माइनस वन। तो एम is equal आपका यहाँ से ये एक स्लोप आ गया इसका, किसका आ गया, इस लाइन का स्लोप आ गया, m is equal to minus one. <coughs> Sorry, तो यहाँ क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन ये था कि कोई लाइन है, उस लाइन पर टू पॉइंट्स दे रखे हैं। क्वेश्चन को फिर से समझ लें इसको, एक लाइन दे रखी है, उस पर टू पॉइंट्स दे रखे हैं, थ्री फोर और एक्स फाइव, ये टू पॉइंट्स हैं, और ये लाइन जो है एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से ये एंगल बना रहा है। तो इस एक्स की वैल्यू क्या होगी ये पूछ रहा था, determine x, find the value of x, ये पूछ रहा है, इस एक्स की वैल्यू क्या होगी ये पूछ रहा था। तो सबसे पहले तो हमने एम निकाल दिया उसका स्लोप इस लाइन का, ये m is equal to minus one क्या आया, ये स्लोप आया इस लाइन का, भाई ये एंगल बनना है तो इस लाइन का ये स्लोप आ गया। लेकिन हम इसी लाइन के स्लोप को हम इन टू पॉइंट से भी तो निकाल सकते हैं, भाई इन दोनों पॉइंट से भी तो इस स्लोप को निकाला जा सकता है, वो इसके लिए दूसरा फॉर्मूला हमने ड्राइव किया है। तो फिर से देखें जरा, तो आप इसको ये मान लो, सपोज करो ये आपका एक्स वन और ये वाई वन पॉइंट मान लिया, और ये सेकंड वाला हमने ये आपका एक्स टू और ये वाई टू मान लिया, ठीक है।
ये मान लिया पॉइंट्स। तो हम फिर क्या करेंगे, फिर से हम इसी को इस फॉर्मूले में रख देंगे, सेकंड वाले में इस चीज़ को, इसको कहाँ रख देंगे, सेकंड वाले फॉर्मूले में, इसमें फिर से मैं रख दूंगा इस क्वेश्चन में। तो m is equal y two, formula y two minus y one upon में x two minus x one, यहाँ रखेंगे इसको। तो देखो यहाँ से इस वैल्यू को यहाँ रख दो, यहाँ पर वाई टू क्या है five minus y one four upon में, देखो यार y two minus y one five minus four और आपका x two x minus x two minus x one minus three, तो क्या आया निकल के वन अपॉन में एक्स माइनस थ्री, ये आ गया। ठीक है, तो एम की वैल्यू क्या आई निकल के वन अपॉन में एक्स माइनस थ्री। तो हमने स्लोप को ऐसे भी निकाल दिया, स्लोप जो है आपका ऐसे भी निकल के आ गया, और स्लोप जो है इसका ये भी निकल के आ गया। Slope m is equal to minus one है और m is equal to one upon में एक्स माइनस थ्री है। तो स्लोप जो है m is equal to minus one और m is equal to one upon में एक्स माइनस थ्री, ये दोनों ही स्लोप हैं तो एक ही लाइन के ना। तो जब दोनों एक ही लाइन के स्लोप हैं भाई, हमने टू पॉइंट्स फॉर्म से ये स्लोप निकाल दिया और एंगल से ये स्लोप निकाल दिया, तो दोनों स्लोप को बराबर रखा जा सकता है क्योंकि सेम लाइन के स्लोप हैं। तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड, तो यहाँ हमें क्या करना है, इनको इक्वल रख देना है। देखिए तो हम क्या करेंगे, यहाँ इसको इक्वल रख देंगे। तो फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड इन दोनों को देखें जरा, तो हम क्या करेंगे, दोनों से ये भी एम के इक्वल ये भी, तो ये आपका क्या हो जाएगा one upon x minus three is equal to minus one. तो ये क्या हो जाएगा आपका माइनस एक्स और प्लस थ्री, देखें क्रॉस मल्टीप्लाई और इज इक्वल टू वन, और ये आपका माइनस एक्स इज इक्वल हो जाएगा one minus three, minus x is equal to minus का टू, वन से ये माइनस से minus x is equal to two. तो इसकी जो वैल्यू है वो क्या आई, टू आ गई। मीन्स अब ये जो पॉइंट क्या बनेगा, टू और ये फाइव। इसका मतलब है कि ये भी फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही आ रहा है, प्लस प्लस हो गए ना दोनों के साइन। तो एक्स की वैल्यू मीन्स एफ सी सा फाइंड करना था, तो इसमें दोनों फॉर्मूले यूज हो गए। तो इस टाइप के कुछ क्वेश्चंस ये बनते हैं, तो इनको आप करेंगे। आगे चलते हैं जरा।
अब इसके बाद एक फॉर्मूला मैं और आपके सामने ड्राइव करना चाह रहा था, उसका और समझ लीजिए प्रूफ क्या है और वो क्या है। पहले तो फॉर्मूले को समझ लो, क्या फॉर्मूला निकालना है हमें। फॉर्मूला हमको निकालना है, पहले तो आप फिर से ये चीज़ ड्राइव, आ, वो, आ, ड्रॉ करिए, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, ये जो कोऑर्डिनेट एक्सिस भी बोलते हैं हम इनको, ये तो हमेशा आपको करना ही है। एक्स और ये एक्स डैश, ये वाई डैश, क्लियर, ये ओरिजिन हो गया। अब देखिए यहाँ क्या निकालना है मुझे, यहाँ मुझे ये निकालना है कि टू Straight Line हैं और टू लाइंस हैं और वो कहीं किसी पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती हैं और इंटरसेक्ट जस्ट लाइक ऐसा, ये दो लाइन है, ये लाइन है और एक ये लाइन है, ये लाइन है दो, और ये दो लाइन जो है ना, मान लो यहाँ इस ओ पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती हैं, तो इन दोनों लाइंस के बीच का जो एंगल है, सपोज करो थीटा है, इसको फाइंड करने का फॉर्मूला मुझे अभी प्रूफ करना है। क्लियर, दो लाइंस हैं और वो किसी पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती हैं, तो इनको, इनके बीच में जो एंगल बनना है, इस एंगल को निकालने का मैं फॉर्मूला अभी आपके सामने प्रूफ करूंगा। ये एंगल निकाल दिया तो ये इसके इक्वल होता है, क्योंकि वर्टिकली अपोजिट एंगल होते हैं। ये एंगल, ये एंगल इक्वल, जब दो लाइन इंटरसेक्ट करती हैं तो वर्टिकली अपोजिट एंगल ये इसके इक्वल होता है, ऐसे ये एंगल इस एंगल के इक्वल होता है। तो जब ये हम इस एंगल को निकाल देंगे तो हम इसको भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हम किसी भी इसको निकालेंगे तो ये आ जाएगा, ये, ये इसको निकाला तो ये आ जाएगा, बड़ा क्लियर। तो इस फॉर्मूले को मैं अभी आपके सामने प्रूफ करना चाह रहा हूँ। देखिए मैंने फिर से दो लाइन बना ली, सपोज करो एक लाइन ये है और दूसरी लाइन ये है, और ये लाइन जहाँ इंटरसेक्ट करती हैं वो एंगल सपोज करो थीटा है। अच्छा, और ये जो लाइन है, ये लाइन एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से कोई एंगल बना रही है एंटी क्लॉकवाइज, तो वो एंगल हमने मान लो ये थीटा वन मान लिया।
इसी तरीके से ये एंगल, ये लाइन जो है ये भी एक एंगल बना रही है एंटी क्लॉकवाइज सेंस में। इसे हमने सपोज करो थीटा टू मान लिया, या इसे थीटा वन, इसे थीटा टू मान लो, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। और ये हमने थीटा मान लिया। तो एक ट्रायंगल की एक प्रॉपर्टी है, और वो आपने पढ़ा होगा कि कोई भी ट्रायंगल है, सपोज करो मैंने यहाँ इसको समझा ही देता हूँ, और इसकी किसी भी साइड को एक्सटेंड कर दो, ए बी और ये सी, किसी भी साइड को आप एक्सटेंड कर दो। सपोज करो मैंने ये साइड एक्सटेंड कर दी, तो ये एक्सटीरियर एंगल अंदर के दो इंटीरियर एंगल के सम के इक्वल होता था, ये हमने पढ़ा है पहले, आपका एट्थ में नाइन्थ में पढ़ा होगा ये आपने कहीं। मीन्स आपका क्या है, angle A plus angle B is equal angle A C, ये ई मान लो, सपोज करो ए सी ई, ये कॉन्सेप्ट आप पढ़ चुके हैं कि एक्सटीरियर एंगल हमेशा ट्रायंगल के दो इंटीरियर एंगल के इक्वल, उनके सम के इक्वल होता है। सॉरी, ए प्लस बी, ये दो एंगल, दो एंगल हैं इंटीरियर, इनका सम किया वो एक्सटीरियर एंगल के इक्वल होगा। लेकिन इंटीरियर एंगल ये भी है, लेकिन इसे छोड़कर, ये नहीं, इसके जस्ट इसको छोड़कर जो बचे हुए हैं ना, इनके सम के इक्वल होता है। ये एक आ, पहले ये प्रूफ किया जा चुका है। तो यही कॉन्सेप्ट यहाँ लग रहा है। <clears throat> देखिए जरा, तो ये भी एक ट्रायंगल है, इसको मान लो, या मान लो ये आपका, इसको भी ए पी, ये आपका क्यू, ये आपका आर, ये मान लिया कोई ट्रायंगल है ये। तो इसमें भी ये क्या हो गया आपका एक्सटीरियर एंगल हो गया, और ये एक्सटीरियर एंगल का सम दो इंटीरियर एंगल इसके और इसके सम के इक्वल होगा कि नहीं होगा। बस ये कॉन्सेप्ट लगना था यहाँ पर, ये कॉन्सेप्ट यहाँ अप्लाई होना था। देखिए तो हम करने क्या जा रहे हैं, हम फिर से भी इस बात को रिपीट कर देता हूँ, करने क्या जा रहा हूँ मैं, ये टू लाइंस हैं, इंटरसेक्टिंग लाइन है, और जहाँ इंटरसेक्ट कर रही हैं वहाँ जो एंगल फॉर्म हो रहा है, इस एंगल की वैल्यू निकालने के लिए एक फॉर्मूला निकाल रहा हूँ मैं, और वो फॉर्मूला जो है वो आपका स्लोप के फॉर्म में आएगा। फॉर्मूला जो बनेगा वो किसमें, स्लोप के फॉर्म में आएगा। स्लोप किसका, एक इस लाइन का स्लोप और एक इस लाइन का स्लोप, उसके फॉर्म में फॉर्मूला बनेगा। तो पहले तो आप ऐसा करिए, इस ट्रायंगल को भी लेने से पहले, पहले तो आप ये जो लाइन है, क्लियर, ये जो लाइन है वो कितना एंगल बना रही है, anti clockwise sense theta one, और एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से बना रही है, तो इस लाइन का स्लोप क्या होगा, इस लाइन का स्लोप क्या होगा, तो आपका ये स्लोप आपका ये, इसको नाम दे दो कोई भी नाम इस लाइन का, ठीक है ना, जैसे पी क्यू, ऐसा ना करके ऐसा कर दो यहाँ पर, या आप इसको एल ना, इसको दे दो आपका आर और इसको दे दो आपका टी, स्मॉल टी, इसमें ऐसे भी डिनोट करते हैं। तो स्लोप, इसका प्रूफ जो है मैं यहाँ इसको और समझा देता हूँ। तो slope of line, slope of line R, ये आर लाइन है, क्या हो जाएगा एम, जब ये थीटा वन है भाई, स्लोप के जब एंगल है तो फॉर्मूला क्या था, M is equal to tan theta, तो यहाँ थीटा वन है ये, तो हमने फिर उसको एम वन मान लिया, तो ये एम, तो आपका M one is equal to tan और थीटा वन, ऐसे मान, ऐसे लिख सकते हैं। ये, ये स्लोप कुछ एम वन करके मान लिया, जब एम, ये वन है तो यहाँ वन मान लो, ऐसे यहाँ टू है तो उसका स्लोप एम टू ऐसे मान लेंगे उसको। ऐसे ही सिमिलरली स्लोप ऑफ लाइन, कौन सी लाइन, ये वाली टी, टी क्या हो जाएगा M two is equal to tan और थीटा और टू, ये हो जाएगा। क्लियर, इन दोनों का स्लोप ये आ गया, ये फर्स्ट और ये सेकंड, इन दोनों लाइंस का मैंने इसका और इसका ये स्लोप निकाल दिया। अब मैं इस कॉन्सेप्ट को यहाँ पर लगाऊंगा कि इंटीरियर एंगल का, सॉरी एक्सटीरियर एंगल का सम, एक्सटीरियर एंगल जो है, एक्सटीरियर एंगल किसी भी ट्रायंगल में उसके दो इंटीरियर एंगल के सम के इक्वल होता है। ये कॉन्सेप्ट ये वाला यहाँ लगा देंगे। जो, जो दो इंटीरियर एंगल हैं, ये इंटीरियर और इन, ये इंटीरियर, इन दोनों का सम इस एक्सटीरियर एंगल के इक्वल होता है। तो देखिए जरा, तो ये क्या हो जाएगा इसके according, in triangle P Q और आर, कौन सा ट्रायंगल पी क्यू आर, ये क्या है, एक्सटीरियर एंगल है, तो exterior angle theta two is equal क्या हो जाएगा, थीटा वन प्लस थीटा, ये हो जाएगा। यहां से जरा थीटा निकालना, थीटा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, theta two minus theta one. देख लीजिए जरा, थीटा यहां से निकाला तो theta two minus theta one. अब टेकिंग, टेकिंग टेन बोथ साइड, दोनों साइड में टेन ले लिया अब हमने। तो जब मैं टेन लूंगा तो जब मैं यहाँ इसको किए देता हूँ तो ये क्या हो जाएगा, इसमें जब मैं टेन लूंगा तो दोनों साइड में तो क्या हो जाएगा आपका, tan theta is equal tan theta two minus theta one, ये फार्मूला ऐसा हो जाएगा ये रिलेशन। लेकिन हम टेन में भी दो फॉर्मूले जानते हैं, और वो क्या जानते हैं, देखें जरा। टेन में हम क्या जानते हैं फॉर्मूले दो। टेन में हम दो फॉर्मूले ये जानते हैं कि tan, tan A plus B, ये पहला formula is equal to tan A plus tan B upon one minus tan A into tan B, एक ये होता था, एक फार्मूला है ये, ये आपने शायद टेंथ में भी पढ़ा होगा और आगे भी पढ़ेंगे इलेवेंथ वगैरह में भी। और दूसरा टेन ए माइनस बी, ये क्या है कि tan A minus tan B upon one plus tan A और टेन बी। कहने का मतलब है जब यहाँ प्लस होता है तो ऊपर प्लस नीचे माइनस, और जब यहाँ माइनस हो जाता है तो ऊपर माइनस नीचे प्लस। तो देखिए ये किससे मैच कर रहा है ये फॉर्मूला, ये आपका ए हो गया, मान लो थीटा टू ए हो गया और ये थीटा वन बी हो गया, तो ये डिफरेंस वाले से मीन्स नीचे वाले से इस फॉर्मूले से प्लस तो है नहीं, प्लस वाला होता तो ऊपर ऊपर वाला अप्लाई करता। इस फॉर्मूले को यहाँ, यहाँ लगा दीजिए, तो tan theta is equal tan theta two minus tan theta one upon one plus tan theta one tan theta two, ये निकल के आ गया। अच्छा, लेकिन अब यहाँ पर ये फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड से टेन थीटा वन और टेन थीटा टू जो है ये क्या है, ये एम वन और एम टू हमने मान रखे हैं, कंसीडर कर लिया इसको, तो इसकी जगह पे यहाँ रख दो, तो आपका ये M two minus M one upon में one plus M one into M two ये आ गया। तो tan theta is equal M two minus M one upon में one plus M one into M two, ये रिजल्ट निकल के आ गया एक आपका, क्लियर हो गया होगा। तो ये आपका फ्रॉम किससे, ये वैल्यू जो रखी हमने फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड जो हमने यहाँ कंसीडर किए थे, थीटा वन एम वन और tan, tan theta one M one और tan theta two M two, तो ये वन और टू से ये हमने यहाँ वैल्यू रख दी, तो ये फॉर्मूला यहाँ बन गया। देखिए जरा आगे, तो अब क्या हो रहा है आगे कि ये निकल के आया कि tan theta is equal M two minus M one upon में one plus M one M two, ये फॉर्मूला बना। तो टेन थीटा इज इक्वल ये है, तो थीटा यहाँ से क्या हो जाएगा, theta is equal tan inverse में इसको लिख देंगे और M two minus M one upon में वन प्लस एम वन और एम टू, ये आपका एक फॉर्मूला बन गया। क्लियर, इसे आप याद करें। दूसरा, अब यहाँ क्या है कि ये जो थीटा निकला है वो तो ये एंगल निकला है, ये मीन्स एक्यूट एंगल, सपोज करिए ये एक्यूट एंगल। अब मान लो मुझे ये वाला एंगल निकालना है इधर का, तो ये टोटल एंगल यहाँ से यहाँ तक कितना है 180, 180 में से मैं थीटा माइनस कर दूंगा तो ये एंगल कितना आ जाएगा आपका 180 माइनस थीटा। क्लियर, टोटल हमारा यहाँ से यहाँ तक 180 है, 180 में से ये थीटा है तो थीटा माइनस कर देंगे तो ये पोर-, ये पोर्शन 180 माइनस थीटा। जब इस एंगल को लग, मैं निकालना चाह रहा हूँ तो मुझे इसकी जगह पर इसी फॉर्मूले में थीटा की जगह पर फिर हमें ये रिप्लेस करना पड़ेगा। तो आपका ये यहाँ फर्स्ट मान लीजिए, तो फ्रॉम फर्स्ट, फ्रॉम फर्स्ट देखें जरा, तो tan 180 minus theta is equal M two minus M one upon में one plus M one M two, ये आ गया। लेकिन 180 माइनस थीटा ये फिर सेकंड क्वाड्रेंट में जाएगा और सेकंड में टेन क्या होता है, माइनस होता है, तो ये हो गया minus tan theta is equal to M two minus M one upon one plus M one M two. अब माइनस का मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा तो माइनस से ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ये tan theta is equal to minus sign इधर आ जाएगा, M two minus M one upon one plus M one M two. Clear, ये आ गया। और थीटा यहाँ से फिर से निकालेंगे हम, तो theta is equal to tan inverse ये आपका माइनस में M two minus M one upon में one plus M one M two, ये आ गया खत्म मामला। तो कहने का मतलब है अब मैं इसको ये वाला फॉर्मूला सेकंड मान लो और इसे मान लो थर्ड। अब थर्ड और सेकंड, सेकंड एंड थर्ड को कंबाइन करके जब मैं लिखूंगा तो इनको ऐसे लिखा जा सकता है, मीन्स इनको ऐसे लिखा जा सकता है, दोनों को कंबाइन करके जब मैं लिखूंगा तो ये ऐसे लिखे जा सकते हैं। देखें यार कैसे, कंबाइन करके लिखूंगा तो ये आपका ऐसा बन जाएगा कि थीटा इज इक्वल, एक में तो ये प्लस आ रहा है यहाँ पर, एक में ये माइनस आ रहा है यहाँ पर, देखें जरा, एक में ये theta is equal tan inverse ये आ रहा है, एक में ये माइनस आ रहा है, तो प्लस माइनस एक साथ कंबाइन करके लिख सकते हैं इसको। Theta is equal tan inverse plus minus और M two minus M one upon में वन प्लस एम वन और एम टू, ये आपका एक फॉर्मूला बन गया। तो ये फॉर्मूला ये प्रूफ हो गया एक तरह से आपका, हेंस प्रूफ्ड, ठीक है। लेकिन ये आपको अब डायरेक्ट याद रखना है, इसी से अब क्वेश्चंस होंगे इसमें, क्लियर। तो ये थीटा अब फिर से समझ में आ गया होगा कि थीटा क्या थीटा था, ये टू लाइंस इंटरसेक्ट जहां कर रही हैं उन, उनके बीच का जो एंगल निकालने का ये फॉर्मूला है। और ये फॉर्मूला, ये एक्सप्रेशन इधर वाला क्या है, ये स्लोप के फॉर्म में है, एक इस लाइन का स्लोप है और एक इस लाइन का स्लोप है। और स्लोप कैसे निकाला था इन दोनों का, कि ये दोनों लाइन एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से एंटी क्लॉकवाइज सेंस में एंगल बना रही थी, ये लाइन थीटा वन बना रही थी, ये थीटा टू बना रही थी, तो m is equal to tan theta formula से इन दोनों का स्लोप निकाला और स्लोप के फॉर्म में फिर हमने इस फॉर्मूले को निकाला। ये बात क्लियर हो गई होगी। तो ये हमें टू लाइंस के बीच में एंगल निकालने का फॉर्मूला है, क्लियर। अब <clears throat> कुछ और जरा देखें, अब इसी फॉर्मूले से कुछ और बातें क्लियर होंगी। देखिए, जब मैं इस फॉर्मूले को theta is equal tan inverse पहले यहाँ समझें, और ये आपका ये tan theta is equal tan inverse और ये आपका ये मॉडुलस साइन में M two minus M one upon में वन प्लस एम वन और एम टू, मीन्स इसको मैं पॉजिटिव लेता हूँ, ये मॉडुलस लगा रखा है तो पॉजिटिव ही होगा। जब मैं मॉडुलस में दोनों ही साइन एक तरह से इंक्लूड है, जब मैं इसमें से पॉजिटिव लूंगा तो वो उन दोनों के बीच का एक्यूट एंगल निकलेगा, एक्यूट एंगल।
एक्यूट एंगल निकालने का फॉर्मूला है। जब कंबाइन करके ये फॉर्मूला लिखा था तो प्लस साइन लेंगे हम तो एक्यूट एंगल निकलेगा, और ये माइनस साइन लेंगे तो ये ऑब्ट्यूज एंगल निकलेगा। क्या निकलेगा? ऑब्ट्यूज एंगल। ठीक, तो इस बात को भी यहाँ याद रखें। कहने का मतलब है पॉजिटिव प्लस माइनस है ना, तो पॉजिटिव साइन कंसीडर करेंगे तो उससे हमारा एक्यूट एंगल निकलता है, और नेगेटिव साइन जब हम कंसीडर करते हैं इस मॉडुलस का तो उससे हमारा ऑब्ट्यूज एंगल निकलता है। ठीक है, या एक और तरीका है कि आप किसी एक साइन से आप निकाल लो। मान लो हमें, हमने तो एक ही बार उसका अप्लाई किया, हमने प्लस वाला एक्यूट निकाल दिया, तो दोबारा उसको माइनस करने की ज़रूरत ही नहीं है, माइनस साइन से करने की ज़रूरत नहीं है, बस ये हमने एंगल निकाल लिया तो इसको तो निकाला जा सकता है ना। ये टोटल कितना 180, 180 में से ये एंगल हमने एक बार फॉर्मूला अप्लाई करके एक्यूट निकाल दिया, तो इस ऑब्ट्यूज को निकाल सकते हैं 180 माइनस ये, आप डायरेक्ट ऐसे निकाल सकते हैं उसको। क्लियर, ये ध्यान रखें। अच्छा, अब फिर से आगे कुछ इसमें, तो अभी क्या था कि ये इंटरसेक्टिंग लाइंस, देखिए दो लाइंस, जैसे ये लाइन है, ये लाइन, ये इंटरसेक्टिंग लाइंस कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? इंटरसेक्टिंग लाइंस हैं ये। और ये और ये देखें जरा, ये भी इंटरसेक्टिंग लाइंस हैं, ये यहाँ इंटरसेक्ट कर रही हैं इसलिए इंटरसेक्टिंग आपको नज़र आ रही हैं, और ये नहीं कर रही हैं तो क्या ये इंटरसेक्टिंग लाइंस नहीं हैं? हैं। क्यों? क्योंकि नॉन पैरेलल हैं, दोनों लाइन क्या है? नॉन पैरेलल हैं, अभी इंटरसेक्ट नहीं कर रही हैं, लेकिन इनको जब हम इसी डायरेक्शन में इस लाइन को जब मैं आगे प्रोड्यूस करूंगा और इस लाइन को प्रोड्यूस करूंगा तो आगे एक्सटेंड होकर कहीं आगे इंटरसेक्ट करेंगे, तो ये भी इंटरसेक्टिंग लाइन है, ये भी इंटरसेक्टिंग लाइन है और ये भी इंटरसेक्टिंग लाइन है। पहले तो ये बात समझें, और इन्हीं के बीच का ये जो एंगल निकालने का अभी मैंने फॉर्मूला प्रूफ किया है, दोनों इस टाइप की जो लाइन है इंटरसेक्टिंग लाइन जिनको बोलते हैं, इन्हीं का हमने फॉर्मूला अभी प्रूफ किया है। अब आगे कुछ दो कंडीशन और हैं, उनको भी समझ लें। वो क्या है कि जब दो लाइंस के बीच में एंगल आपका ज़ीरो है, means if theta is equal आपका ज़ीरो डिग्री है, क्या है? ज़ीरो डिग्री है। थीटा क्या है? ज़ीरो डिग्री है। This means वो दोनों लाइन या तो पैरेलल होंगी या एक दूसरे को ओवरलैप कर रही होंगी। मीन्स जैसे एक्स एक्सिस का एक्स एक्सिस के साथ एंगल क्या होगा, ज़ीरो होगा। भाई एक्स एक्सिस का एक्स एक्सिस के साथ भी एंगल ज़ीरो होता है, वाई एक्सिस का ऐसे ही वाई एक्सिस का वाई एक्सिस के साथ एंगल क्या होगा, ज़ीरो। जैसे ये आपका एक्स एक्सिस है और ये मैंने इसको ऊपर से इसको ढक दिया तो ये एक्स एक्सिस मतलब एक लाइन है और दूसरी लाइन इसको पूरा टोटली इसको ढक रही है, तो इन दोनों के बीच का जो एंगल है वो ज़ीरो माना जाएगा। इसी तरीके से ये लाइन है और ये लाइन है, दोनों लाइन क्या है, पैरेलल हैं, तो यहाँ भी इन दोनों के बीच का एंगल ज़ीरो ही कंसीडर किया जाएगा। इस बात को आप ध्यान में रखें। कहने का मतलब है कि जब दो लाइंस पैरेलल होती हैं, इस नोट करें इस बात को, तो उनके बीच का एंगल क्या होता है यहाँ पर, थीटा ज़ीरो। और जब दो लाइन, जैसे एक लाइन ये है, जैसे ये एक्स एक्सिस है सपोज करो, ठीक है ना, और इसी पर मैंने कोई दूसरा एक और लाइन ड्रॉ कर दी, तो इन दोनों के बीच का एंगल भी ज़ीरो ही होगा। ठीक है, तो जब दो लाइन पैरेलल हैं तो उनके बीच का एंगल ज़ीरो होगा। तो जब ज़ीरो होगा तो उस समय पर उन दोनों लाइंस का, मान लो इस लाइन का स्लोप m1 है और इस लाइन का स्लोप मान लो m2 है, ऐसे ही ये दो लाइन है, इनमें भी ये आपका m1 है एक का स्लोप और दूसरा m2 है। तो उस समय पर दोनों लाइंस जब हैं पैरेलल हैं दोनों लाइंस, और उनका स्लोप जो है एक का m1 है और एक का m2 है, तो उन दोनों के स्लोप में रिलेशन क्या होगा, तो हम इसी फॉर्मूले से उस रिलेशन को मैं अभी फाइंड करने वाला हूँ। देखें जरा फिर से उसी फॉर्मूले को कि tan theta is equal M one minus M two upon में one plus M one M two, ये हमने फॉर्मूला पढ़ा था अभी। ओके, अब मैं इस कंडीशन को लगा दूं क्या कि थीटा इज इक्वल क्या है, zero degree. If if theta is equal zero degree है तो जरा रखना यहाँ पर, तो टेन जीरो मतलब क्या हो जाएगा, M one minus M two upon one plus M one M two. Tan zero क्या होता है, ज़ीरो, तो M one minus M two is equal sorry upon one plus M one M two, cross multiply करेंगे, this implies M one minus M two is equal zero या M one is equal M two. ये रिलेशन निकल के आया। कहने का मेरा मतलब ये है कि जब दो लाइन पैरेलल हैं तो उस समय पर उनके बीच का जो, उन दोनों के बीच में जो स्लोप का रिलेशन रहता है वो M one is equal M two.
मतलब जब दो लाइन पैरेलल हैं और एक लाइन का स्लोप m1 है और दूसरी लाइन का स्लोप m2 है, तो उस समय पर उन दोनों के जो स्लोप हैं वो इक्वल होते हैं। इसी फॉर्मूले से अभी मैंने इस बात को आपके सामने रखा, लेकिन अब इस रिलेशन को आपको डायरेक्ट याद रखना है, ठीक है। अब मान लो ऐसा है कि दो लाइन जो है वो परपेंडिकुलर है, क्या है, परपेंडिकुलर है, तो क्या होगा, मान लो एक ये लाइन है और एक ये लाइन है, ये दो लाइन है और ये दोनों एक दूसरे पर परपेंडिकुलर हैं, मीन्स 90 का एंगल बना रही हैं, और एक लाइन का स्लोप m1 है और इस लाइन का स्लोप आपका m2 है और 90 का एंगल बन रहा है। तो अब यहाँ पर इन दोनों के स्लोप में क्या रिलेशन होगा, फिर से इसी फॉर्मूले को कि tan theta is equal m two minus m one upon में वन प्लस एम वन और एम टू। तो टेन, अब यहाँ जब 90 है means theta is equal to यहाँ 90 डिग्री है, तो टेन 90 रखिए is equal m two minus m one upon में one plus m one m two. Tan ninety क्या होता है आपका, इन्फिनिटी होता है, तो m, m two minus m one upon में वन प्लस एम वन और एम टू। इन्फिनिटी क्या चीज़ होती है, इन्फिनिटी कोई नंबर अपॉन में ज़ीरो, कोई नंबर हो सकता है। तो मैं इसको और समझाने के लिए मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ यहाँ पर ए बी सी कोई भी नंबर अपॉन में zero, M two minus M one upon में वन प्लस एम वन और एम टू, ये क्रॉस होगा तो, तो जीरो का मल्टीप्लाई इधर होगा तो पूरा जीरो, तो ये और ये आपका तो A one plus M one M two और is equal ये ए इसका मल्टीप्लाई होगा लेकिन वो जीरो की तरफ जाके जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा, या हमारा relation M one M two is equal minus one, ये रिलेशन आ गया M one into M two is equal minus one. कहने का मेरा मतलब ये है कि जब दो लाइंस परपेंडिकुलर होती हैं, जब दो लाइंस परपेंडिकुलर होती हैं तो उनके स्लोप के बीच में जो रिलेशन होता है वो क्या होता है, दोनों का स्लोप का प्रोडक्ट माइनस वन के इक्वल होता है। दोनों लाइंस का स्लोप लो, उनका प्रोडक्ट करो, वो माइनस वन के इक्वल होता है। कब? जब दो लाइंस परपेंडिकुलर हैं तो उन दोनों का स्लोप का प्रोडक्ट माइनस वन के इक्वल है। और जब दो लाइन पैरेलल हैं, ये मैंने अभी पहले प्रूफ किया, जब दो लाइन पैरेलल हैं तो इसका स्लोप मान लो एम वन है और इसका स्लोप एम टू है, एम वन है और ये एम टू है, तो इनके स्लोप का रिलेशन आपस में क्या होता है, M one is equal to M two. कहने का मतलब है कि जब दो लाइन पैरेलल हैं तो उनके स्लोप का बीच का relation M one is equal to M two, और जब दो लाइन परपेंडिकुलर है आपस में तो उनके स्लोप का relation M one into M two is equal to minus one. Clear? तो ये नोट करें। अब जैसे इस पर भी कुछ क्वेश्चंस हो सकते हैं, ये इस रिलेशन पर ही हो सकते हैं। अब आप खुद क्वेश्चंस तो खुद कर लेंगे, जब कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो आप हर काम खुद कर सकते हैं। इसलिए विशेष ध्यान रखें, कॉन्सेप्ट का क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। अब देखो जैसे अब मैं क्वेश्चन जैसे लेता हूँ यहीं पर कि आपका ये six lines, find the slope of six four, six four और आपका टू टू सिक्स, ये कोई लाइन है, सपोज करो ये क्वेश्चन है, जैसे ये कोई लाइन है, इस पर टू पॉइंट्स हैं, सिक्स और ये फोर है, और ये ए मान लिया हमने सिक्स फोर और आपका ये टू और ट्वेल्व, दूसरा पॉइंट है यहाँ पर ये बी, और इसके कोऑर्डिनेट आपका ये बी पॉइंट है और ये टू और ये ट्वेल्व है। क्लियर? अब देखिए जरा, अब क्या कह रहा है क्वेश्चन कि ये कोई लाइन है, क्वेश्चन क्या है कि कोई लाइन जो है, कोई लाइन है जिस पर ये टू पॉइंट्स हैं ए और बी, या हम इस बात को ये भी कह सकते हैं कि कोई लाइन ए और बी पॉइंट से पास हो रही है। ठीक, अब वो क्या कह रहा है कि इस लाइन पर कोई दूसरी लाइन परपेंडिकुलर है, समझना। अभी जो मैंने प्रूफ किया है, जो अभी रिलेशंस प्रूफ किए हैं, उसी पर बेस्ड क्वेश्चन है ये। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो देखिए जरा, तो अब मान लो ये जो लाइन दे रखी है इस पर इसका जो स्लोप है वो आपका एम वन मान लिया हमने। ये जो लाइन है, जिस जो लाइन है दे रखी है और जिस पर पॉइंट्स दे रखे हैं, उसका स्लोप हमने क्या मान लिया, एम वन लेट कर लिया ये, ठीक। और ये जो दूसरी लाइन है इसका स्लोप हमने एम टू जो है लेट कर लिया, ओके।
ठीक है, अब ये दोनों क्या है, परपेंडिकुलर है। तो वो क्या कह रहा है कि जो दूसरी लाइन जो है, इस जो लाइन दे रखी है उस लाइन पर जो परपेंडिकुलर है ए और बी, ए और बी जो लाइन है, ए और बी जो लाइन है, सॉरी ए और बी जो दो पॉइंट्स हैं किसी लाइन पर, ए और बी दो पॉइंट्स हैं किसी लाइन पर, इसी पर एक लाइन परपेंडिकुलर है, ये आपका एम, एम टू है, तो इसका स्लोप क्या होगा ये पूछ रहा है वो। और कोई क्वेश्चन बड़ा इजी है वो, ठीक। तो क्या करेंगे हम जरा, तो ये जो लाइन है, बात क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा कि कोई भी लाइन है ये आपका ए बी, इस पर टू पॉइंट्स हैं, इसका स्लोप हमने एम वन मान लिया और इसी पर कोई परपेंडिकुलर लाइन है, ठीक है, परपेंडिकुलर है तो 90 एंगल होगा, और इसका स्लोप हमने एम टू मान लिया। तो जो परपेंडिकुलर लाइन है जिसका स्लोप हमने एम टू माना है उसी को हमें फाइंड करना है। तो जो परपेंडिकुलर लाइन जो दूसरी है उसका स्लोप क्या होगा ये पूछ रहा है, तो हमने वो एम टू मान लिया। तो देखिए आप इस लाइन का स्लोप पहले निकाल लो, क्लियर। तो आपका जब हमने अभी एक फॉर्मूला बताया था कि जब एंगल नहीं दे रखा हो और वो लाइन टू पॉइंट से पास हो रही हो तो आपका स्लोप क्या होगा, तो आपका एम वन इज इक्वल आपका Y two minus Y one upon में X two minus X one, ये स्लोप होता है फॉर्मूला। मीन्स आपका ये आपका एक्स वन और ये वाई वन मान लो, ये एक्स टू और ये वाई टू मान लो, यहाँ वैल्यू रख दो तो यहाँ क्या हो जाएगा आपका ट्वेल्व माइनस फोर अपॉन में टू माइनस का सिक्स, मीन्स आपका कितना बचा यहाँ एट, मीन्स यहाँ कितना बचा फोर, और यहाँ से कैंसिल हुआ माइनस का टू, आपका ये M one is equal minus का टू आ गया। अच्छा, लेकिन अब देखो यहाँ अभी वो जो अभी मैंने प्रूफ किया है ना, वही कॉन्सेप्ट यहाँ लग रहा है कि ये लाइन और ये लाइन दोनों क्या है, परपेंडिकुलर हैं। तो परपेंडिकुलर हैं तो उनके स्लोप में रिलेशन क्या होता था, M one M two is equal minus one, ये रिलेशन होता था। तो यहाँ से इसका स्लोप क्या है पहली लाइन का, ये एम टू माइनस टू, और ये क्या है यहाँ पर into M two is equal to minus one, minus से माइनस कैंसिल, तो M two is equal to क्या हो गया वन बाई टू। कहने का मतलब है जो दूसरी लाइन जो परपेंडिकुलर ड्रॉ की है उसका स्लोप क्या आ गया वन बाई टू। तो इस टाइप से क्वेश्चन है, तो इसी रिलेशन पर डिपेंड है ये क्वेश्चन। बड़ा इजी था, क्या था, एक लाइन है उस पर दो पॉइंट्स दे रखे हैं, पॉइंट्स दे रखे हैं तो हम पॉइंट्स के द्वारा इस लाइन का स्लोप निकाल सकते हैं, तो वो हमने अभी निकाल दिया एम वन, और इसका स्लोप हमने एम वन मान लिया था, M one is equal to Y two minus Y one upon में X two minus X one, इसमें रख करके ये पॉइंट से इस लाइन का स्लोप निकाल लिया। अब एक कंडीशन दे रखा है कि इस लाइन पर ये दूसरी लाइन एक और है जो आपका परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर है तो इस लाइन का दूसरी लाइन का स्लोप क्या होगा? तो हमने स्लोप m2 मान लिया और यही फाइंड करना है। तो यहाँ परपेंडिकुलर जो दे रखा है उस परपेंडिकुलर से हम इस रिलेशन को लगा सकते हैं कि जब परपेंडिकुलर दो लाइन होती है तो m1 one into M two equal to minus one होता है। तो इस रिलेशन को निकाल के m1 हमने निकाला था अभी, m1 तो हमने फाइंड किया था, m1 की वैल्यू हमने यहाँ से ये कर दी, m1 की वैल्यू जो है आपका ये टू रखती थी, माइनस टू यहाँ से निकाला और यहाँ से फिर m2 जो है यहाँ से फाइंड हो गया, ये आंसर हो गया। इस टाइप से कुछ क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो और भी क्वेश्चंस फिर और लेंगे क्वेश्चंस और आगे कॉन्सेप्ट क्लियर। ऐसे ही पैरेलल का है, पैरेलल की कंडीशन भी है, पैरेलल से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होगा उसको भी आप कर सकते हैं। तो ये सब क्वेश्चंस आप करना और बड़ा इजीली ये सब हो जाएगा। और आज के लिए बस इतना ही। और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो आप इसको सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और बेल आइकन बटन भी दबाना मत भूलिए। Thank you.